और चलिए अब बारी है आज के जीवन मंत्र की, तो चलिए चलते हैं हमारे चैनल हेड शरद द्विवेदी के पास और उनसे जानते हैं आज का मंत्र।
जी धन्यवाद, शुभ प्रभात आपको भी और बंसल न्यूज़ के सभी दर्शकों को भी, और उनका आज का दिन शुभ और मंगलमय हो। आज जीवन मंत्र में हम बात करेंगे अपने स्वभाव की कुछ ऐसी उलझनों की जिनका कई बार कारण हम भी नहीं समझ पाते। आपने एक बड़ी विचित्र सी बात है, एक चिकित्सक महोदय ने ये बात मुझसे कही, मुझे उनकी बात बड़ी समझ में आई। उन्होंने कहा आप ये बताइए शरद जी कि जब आपकी गाड़ी प्रॉब्लम करती है तो आप क्या करते हैं? उन्होंने कहा साहब जहाँ तक कोशिश हो हम समझने की कोशिश करते हैं, नहीं तो फिर मैकेनिक के पास ले जाते हैं। उन्होंने कहा शरीर को लेकर आप ये क्यों नहीं मानते? शरीर का मतलब यही नहीं है कि बुखार आए तभी डॉक्टर के पास जाना चाहिए। अगर आपको लग रहा है कि आपके स्वभाव में कुछ परिवर्तन आ गए हैं, गुस्सा आ रहा है बार बार, या आपको बार बार परेशानी लग रही है, या आपको बहुत दिमाग में भारीपन लग रहा है, या आपको निराशा लग रही है बार बार, आपका मन कर रहा है कि एकांत में बैठें, कोई आपको डिस्टर्ब ना करे, तो उनका कहना है ये भी वैसा ही है जैसे गाड़ी के साइलेंसर में कचरा आ जाता है। शरीर बिल्कुल ऐसा ही है। कई बार एक छोटी सी 25 पैसे की या एक रुपए की गोली वो काम कर देती है जिसको आप कितना सुलझाने की कोशिश कर रहे हैं, अगरबत्ती घुमा रहे हैं, पूजा कर रहे हैं, बार बार परेशान हो रहे हैं, या मेडिटेशन और ध्यान आपकी समस्या हल कर सकता है। तो उन डॉक्टर साहब ने जो बात कही वो मैं आपसे भी कहूँगा कि अगर आपको ऐसा लगता है, क्योंकि कई बार बुखार आता है तब तो मजबूरी होती है, खांसी होती है तो मजबूरी होती है, लेकिन जब गुस्सा आ रहा है, निराशा आ रही है, या फिर अकेले बैठने का मन हो रहा है, तब हम डॉक्टर के पास नहीं जाते। जाइए डॉक्टर के पास, क्योंकि ये शरीर और गाड़ी एक जैसे ही हैं। अगर छोटी सी भी समस्या दिखे तो चले जाइए, ऐसा समाधान मिलेगा कि ज़िंदगी और सुंदर हो जाएगी। तो इस पर अमल ज़रूर कीजिएगा। आज के जीवन मंत्र में इतना ही, फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।